Hello my beautiful souls, welcome to my YouTube channel guys. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे हैं, अपनी लाइफ में बहुत अच्छे कामों को कर रहे हैं, अपनी हीलिंग को बहुत अच्छे से कर रहे हैं। अगर आप मेरे चैनल पर आए तो रिक्वेस्ट करूंगी कि सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। गाइस, एक जनरल कलेक्टिव और टाइमलेस रीडिंग है, जितना रेजोनेट करें उतना ही रखिएगा। एंड ये reading married, unmarried, male, female सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए भी। ओके, सो स्टार्ट करते हैं हम आपकी रीडिंग को, देखने की कोशिश करते हैं आपके पार्टनर की करंट एनर्जी। गाइज, मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगी, कल मैंने चक्रा पे वीडियो अपलोड की थी। बहुत सारे लोग कह रहे थे इनर वर्क के बारे में कि कैसे करना है, क्या करना है, तो मैंने चक्रास पर एक पहला वीडियो बनाया था। तो जिन लोगों को भी जानना है कि इनर वर्क कैसे करते हैं, हीलिंग कैसे करते हैं, बहुत सारे लोग कमेंट सेक्शन में हीलिंग के बारे में पूछते हैं, तो आप मेरा दूसरा वाला चैनल है साइकिक टैरो Shivi 888, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वो वाला वीडियो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि आप लोग जाकर ज़रूर देखें। जो लोग भी चक्रास के बारे में जानना चाहते हैं और ये जानना चाहते हैं कि किस तरीके से ब्लॉकेजेस हमारी लाइफ में क्रिएट होते हैं, जब हमारे चक्रा में ब्लॉकेज होता है, ओके, हम कैसे काम नहीं कर पाते हैं, ठीक है, और हम कैसे काम कर सकते हैं, ठीक है। तो जो लोग भी जानना चाहते हैं वो उस रीडिंग को डेफिनेटली जाकर देखें। मैं वैसे सबसे ही रिक्वेस्ट करूंगी ऐसा कि आप जाकर देखें उस रीडिंग को। देखिए, पहला मैसेज यहाँ पर ये निकल कर आ रहा है कि एक इंसान मुझे यहाँ पर दिखाई दिया, इसके सामने बहुत सारे बहुत सारे पत्थर हैं, ठीक है, बहुत सारे पत्थर हैं और इतने सारे पत्थर हैं कि उसको उस पार का कुछ नज़र नहीं आ रहा है। लाइक एक ऐसी ऐसे हम कहते हैं ना कि बहुत सारे लोगों को आपने दुनिया में कहते हुए सुना होगा कि ज़िंदगी ख़त्म हो गई, ठीक है। कल भी मैंने कुछ ऐसा ही आपको मैसेज दिया था। तो जब आपको लाइफ में कोई पाथ नज़र ना आए और आप बस बैठ जाएं कि अब आगे का रास्ता कुछ भी नहीं दिख रहा और आगे कुछ भी क्लियर नहीं हो पा रहा है, तो आपको लगता है कि लाइफ ख़त्म हो गई, ठीक है। और जहाँ पर आप ये कहते हैं कि लाइफ ख़त्म हो गई, वहाँ से मिरेकल्स स्टार्ट होते हैं, यानी वहाँ से आपको दिखाई देना स्टार्ट होता है कि कोई अननोन पावर है जो इस दुनिया को चला रही है, तो वहीं से आप ईश्वर को देखना स्टार्ट करते हैं। तो ये वो वाला क्षण है इस वक्त में, ठीक है। आपको मैं दिखा पाती अगर Candlewax, तो ऐसा दिखाई दे रहा है कि एक इंसान है जो इतने सारे पत्थरों के सामने खड़ा हुआ है और उसको उस पार का कुछ भी नजर नहीं आ रहा है। तो ये स्थिति है आपके पर्सन की, ओके।
यहाँ पर जैसे इस पर्सन के मन में लगातार ये चल रहा है because यहाँ पर ऐसी एनर्जी निकल कर आ रही है, जैसे ये पर्सन ये कहने की कोशिश कर रहे हों कि इन्होंने आपके साथ कुछ ऐसा किया था इसकी वजह से ऐसा हो रहा है, ऐसा किया था इसलिए ऐसा हो रहा है। लाइक मुझे ऐसा लगता है कि स्पिरिचुअल लर्निंग हो रही है इस पर्सन की, बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल लर्निंग बहुत ज़्यादा हो रही है। जब भी ये पर्सन कुछ भी चीज़ सोच रहे हैं या करने जा रहे हैं तो जैसे हर चीज़ को करते समय, सोचते समय इस पर्सन को बड़ा डर लग रहा है और इस पर्सन के मन में यही चल रहा है कि you know इस पर्सन ने आपको बहुत तकलीफ दी है, आपको बहुत परेशान किया है, ठीक है। देखिए यहाँ पर ईगो पूरी तरीके से ख़त्म हो चुकी है, ठीक है। ये जो रीडिंग आपके सामने आई है, जिनके भी you know जिनके भी जस्टिस का समय नज़दीक है, उनके पार्टनर का ईगो पूरी तरीके से ख़त्म हो चुका है, कुछ नहीं उनके अंदर ईगो है बिल्कुल भी, ओके। इस पर्सन को आप ड्रीम्स में इतना ज़्यादा दिखाई दे रहे हो तो जो भी you know इस पर्सन के अंदर फीलिंग्स चल रही हैं, जो भी इस पर्सन के अंदर है कि वो आपको हक करना चाहते हैं, आपके साथ बैठना चाहते हैं, आपसे कोई बात करना चाहते हैं, ठीक है, ये जो चीज़ें इस पर्सन के अंदर चल रही वो चीज़ें इस पर्सन को एज it is dreams में दिखाई दे रही। जैसे इस पर्सन को जो भी आपको जो भी चीज़ें ये पर्सन आपके साथ you know बात करना चाहते हैं या फिर आपके साथ जो स्पेंड करना चाहते हैं टाइम, वो ये पर्सन कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि फाइव डी का मैसेज दे रहे हैं। ये चीज़ें इस पर्सन के साथ आप you know आपको ड्रीम्स में नज़र आ सकती हैं, ये इस पर्सन को तो आ रही हैं, ठीक है। और दूसरा मुझे यहाँ पर ये मैसेज मिल रहा है कि अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो जैसे आप दोनों ही ना अपनी अपनी लाइफ में एक दूसरे की तरफ नहीं देख रहे हो, यानी कि इस दोनों ने एक दूसरे को टोटल स्पेस दे रखा है जो भी चीज़ें हो रही हैं उस चीज़ के लिए। मतलब मुझे यहाँ पर ऐसा नज़र नहीं आ रहा है कि आप you know interested हैं या फिर वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं किसी तरीके की भी, you know जहाँ पर हम अप्रोच वहाँ पर करते हैं जहाँ पर हमको ये लगता है कि कुछ पॉसिबिलिटी है, यहाँ पर आप दोनों ही इंटरेस्टेड नज़र नहीं आ रहे हो। जैसे या फिर ये भी कह सकते हैं कि अभी फ़िलहाल के लिए आप लोगों ने एक दूसरे को काफ़ी ज़्यादा स्पेस दे दी है, ऐसा यह मैसेज है। यहाँ पर किसी का ऐसा सवाल था कि हमको कैसे पता चले कि हमारा कोई स्पिरिचुअल कनेक्शन है। देखिए स्पिरिचुअल कनेक्शन सबसे बड़ी खास बात ये होती है कि आप उसको चेस करेंगे तो वो आपसे बहुत दूर भागेगा, ठीक है। दूसरी ये चीज़ होती है कि वो आपसे भागते हैं लेकिन आपको अननेसेसरी की प्रताड़ना नहीं देते, यानी कि आपसे रन करते समय ही आप टॉर्चर होते हैं, लेकिन वो आ, मतलब वैसी चीज़ें जो होती ना कि आपको आ, आपके आपको आपके लिए अब्यूजिव वर्ड यूज़ करना या फिर आपके ऊपर you know किसी तरीके का कोई आ, मतलब बहुत ज़्यादा आपको मतलब अजीब तरीके का डोमिनेट करना या वो राक्षसों वाली हरकतें करना, वो नहीं करते स्पिरिचुअल कनेक्शन। ये सिर्फ आपसे रन करते हैं, ठीक है। रन करने का काम होता है इनका, क्योंकि ये आपकी एनर्जी को मैच नहीं कर पाते तो सिर्फ भागते हैं, ओके।
और जैसे ही आपके अंदर हीलिंग होने लगती है, जैसे ही आपका वाइब्रेशन बढ़ने लगता है, ये वापस आ जाते हैं। ये इनकी you know वो होती है, इनकी इनका तरीका होता है, ठीक है। और जो नार्सिस्ट होते हैं, इनको आपकी तकलीफ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ये जस्ट आपको यूज़ करने के लिए आते हैं। जो नार्क होते हैं ये तो बहुत ही खतरनाक चीज़ है। तो अगर आप किसी नार्सिस्ट के साथ डील कर रहे हैं तो आपको कट ऑफ करने की ज़रूरत है उसको पूरी तरीके से, ठीक है। क्योंकि जो भी आपका स्पिरिचुअल कनेक्शन होता है वो आप अगर पेन में है तो वो भी वहाँ पर पेन में ही रहेगा, ठीक है। उसकी भी चीज़ें सेम तरीके से चलती हैं। लेकिन जो नार्क होते हैं ये सिर्फ और सिर्फ you know इनका इनका वो रहता है कि तुम मुझे दो, तुम मुझे दो, तुम्हारे पास जो कुछ भी है तुम मुझे दो। ऐसे आपके पास जो भी एनर्जी होगी तो वो आपको बहुत ज़्यादा मतलब लव दिखा देंगे, मैनिपुलेट कर देंगे और एनर्जी लेकर पूरी तरीके से you know गायब, ठीक है। उनको आपकी आपको समझ में आ जाएगा डियर, उनको आपकी उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ना ही कोई चिंता होती है आपकी उनको, ठीक है। देखिए तो आपको अपने इंट्यूशंस को समझकर पहचानना होगा। अगर मैं personal reading कर रही होती तो मैं डेफिनेटली आपको बता देती। कुछ लोग कहते भी हैं personal reading के लिए, तो ये है कि जब ईश्वर करवा दे। यहाँ पर ना यहाँ पर एक ऐसा मैसेज मिल रहा है गाइस, जैसे आ, जैसे ना जैसे मान लीजिए आप अपने पर्सन से कोई भी चीज़ बोलते हैं कि इस चीज़ को फॉलो कर लीजिए, ये चीज़ कर लीजिए, आप चीज़ को ही समझाते हैं, तो ये पर्सन आपकी बात को मतलब इग्नोर कर देते हैं, ठीक है। और वही चीज़ जैसे इस पर्सन को बाद में ऐसा लगता है कि यही तो आपने कहा था करने के लिए और यही चीज़ मुझे दोबारा करनी भी पड़ रही है, तो काश मैंने पहले ही मान लिया होता, कुछ ऐसा मैसेज भी है, ठीक है। I hope आपने इस मैसेज को ले पाया है। मतलब कभी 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 ऐसा होता है कि हमें कोई कोई बात समझा रहा है और हम उस वक्त पे वो काम नहीं कर रहे हैं, लेकिन बाद में हम वही काम कर रहे हैं, ठीक है। तो फिर हमारे दिमाग में आता है कि हमको पहले समझाया गया था तो हम तभी कर लेते तो कितना अच्छा होता है। ऐसे कुछ लोगों को इनर वर्क के लिए भी गाइड किया जाता है स्टार्टिंग में, तो स्टार्टिंग में वो इतने ईगो या गुस्से में होते हैं कि उनको लगता है कि वो लायक नहीं है, उसके लिए इनर वर्क नहीं करना चाहिए, और वो नहीं समझ पाते कि इनर वर्क उन्हें सामने वाले के नहीं अपने लिए करना है, ठीक है, वो नहीं करते हैं। और बाद में कुछ समय के बाद उन्हें ये रियलाइज होता है कि नहीं इनर वर्क तो करना पड़ेगा। तो मतलब स्टार्टिंग में वही चीज़ को इग्नोर कर देना, उस बात को इग्नोर कर देना, उस काम को इग्नोर कर देना, बाद में जाकर ये रियलाइज करना कि वही काम पहले कर लेते तो अच्छा होता। ये एनर्जी है यहाँ, ओके। आपका पर्सन ऐसे कहने की कोशिश कर रहा है कि ज़िंदगी में इस पर्सन ने ऐसी चीज़ों को कभी एक्सपीरियंस नहीं किया था जो चीज़ें ये पर्सन अब एक्सपीरियंस कर रहे हैं, ठीक है। मतलब ये पर्सन ऐसे कहने की कोशिश कर रहे हैं कि लाइफ में कभी इस पर्सन ने ऐसी चीज़ों का एक्सपीरियंस नहीं किया। इनफैक्ट ऐसी चीज़ों को एक्सपीरियंस करने के बारे में इस पर्सन ने ज़िंदगी में कभी सोचा भी नहीं था जो ये इस पर्सन ने एक्सपीरियंस अभी की है।
यहाँ पर माँ काली की एनर्जी है गाइस, ठीक है, यहाँ पर माँ काली की एनर्जी। आपके पर्सन की अगर बहुत सारे शत्रु हैं, ठीक है, जो कहते हैं ना हिडन एनिमीज, बहुत सारे लोग की लाइफ में ऐसा होता है कि उनकी लाइफ में सामने दिखने वाले शत्रु नहीं होते, यानी कि जो सामने दिखे एनिमीज, ठीक है, वो नहीं होते। दुश्मन जो होते हैं आपके पीठ के पीछे होते हैं, यानी आपके मुंह पर अच्छे होते हैं बट आपके पीठ के पीछे होते हैं और आपको वहीं से नेगेटिविटी सेंड करते हैं, या फिर ऐसा मन ही मन ऐसा प्रे करते हैं कि आपका अच्छा ना हो। तो जैसे माँ काली की जो एनर्जी मेरे को फील हुई ना, तो माँ काली को मैंने बताया था कि कुंडलिनी की शक्ति होती है, कुंडलिनी शक्ति को कहीं ना कहीं दिखाती हैं जब आपकी लाइफ में शुद्धिकरण चल रहा होता है। तो ऐसा मैसेज निकल कर आ रहा है कि आपके पर्सन के जो छुपे हुए दुश्मन जो होते हैं ना, ठीक है, वो जैसे रिवील किए जा रहे हो। I think आप भी मैसेज ले पाए हो, ठीक है। और हम ऐसा भी कह सकते हैं कि उनके साथ आपके पर्सन की हमेशा के लिए वो चीज़ ख़त्म की जा रही है कि फ्रेंडशिप है तो फ्रेंडशिप ख़त्म, रिलेशनशिप है तो रिलेशनशिप ख़त्म, मतलब कुछ ऐसे जो एनिमीज होते हैं दुश्मन टाइप्स के, तो वो एनर्जी है ये। पर्सन आपका लॉस्ट है पूरी तरीके से, ठीक है, पूरी तरीके से लॉस्ट है, यहाँ पर ऐसा भी मैसेज है। और गाइड कीजिए हरिहरा, क्या और चल रहा है। यहाँ पर ऐसा सवाल आ रहा है आपके पर्सन का कि क्यों मैं अपनी मर्जी के साथ चीज़ें नहीं कर सकता, क्यों मेरी नहीं चल सकती, ठीक है। यहाँ पर भी कुछ लोगों का ये सवाल हो सकता है, या आपके पर्सन का भी सवाल है कि क्यों मेरी मर्जी नहीं चलती, क्यों मैं अपनी मर्जी के साथ काम नहीं कर सकता या नहीं कर सकती, क्यों सारी चीज़ें मुझे वैसे ही करनी है, ठीक है, आ, मेरी मर्जी के हिसाब से क्यों नहीं कर सकता। अपने ईगो के, वो दुनिया करती है अपने ईगो के अकॉर्डिंग काम, अपने घमंड के अकॉर्डिंग काम, अपने गुस्से के अकॉर्डिंग काम सब लोग करते हैं, तो मैं क्यों नहीं कर सकता, मुझे भी करना है, मैं क्यों नहीं कर सकती, मुझे भी करना है, ठीक है। सबको तो ऐसी पनिशमेंट नहीं मिलती है, फिर सबके साथ तो ऐसी चीज़ें नहीं होती है, तो फिर मेरे तो किए कराए पर भी इस तरीके की चीज़ें हो रही हैं, तो मेरे साथ ऐसी क्यों, मैं क्यों नहीं ये सारी चीज़ों के साथ कर सकता। तो यहाँ पर जैसे इस पर्सन को मैसेज दिया जा रहा है क्योंकि आप स्पिरिचुअल जर्नी का पार्ट हैं, ठीक है, आप एक ऐसी जर्नी का पार्ट है जहाँ पर आपको स्ट्रॉन्ग आपकी जो भी स्पिरिट गाइड्स हैं, आपकी स्पिरिट टीम है, जो भी आपके एंसेस्टर्स हैं या फिर जो भी आपकी पॉजिटिव एनर्जीज हैं आपके आसपास, वो आपको बैड कर्मा करने से लगातार मना करती हैं या रोकती हैं। और अगर आप क्रिएट करते हैं तो वो आपको तुरंत रिलीज भी करवाती हैं वहाँ से, मतलब वो कर्मा रिलीज करवाते हैं फटाफट। तो ज़बरदस्ती की जो चीज़ें हम बिगाड़ते हैं अपने ईगो में, अपने गुस्से में, और दूसरों को जो दूसरों का मन दुखा देते हैं या फिर चीज़ें करते हैं, तो वो आपको इस जर्नी पे कम से कम अलाउड होती हैं, ठीक है। आप स्टार्टिंग में करते हो तब तक तो ठीक है, बट आफ्टर अवेकनिंग तो आप खुद ही समझदार हो जाते हो। लेकिन उसके पहले जो आप करते हो ना, तो वो आपको बहुत प्रोटेक्ट करती है कि आपसे ये चीज़ें ना हो, आपसे ये गलतियाँ ना हो, क्योंकि इन ये गलतियाँ आप करोगे और उसके बाद फिर रिजल्ट भी आप ही के सामने आएंगे, ठीक है। तो जैसे इस पर्सन को ना ये चीज़ें समझाई जा रही हूँ, लेकिन इस पर्सन का वो होता है ना कि वो सबसे कंपैरिजन कि सबके साथ तो नहीं होता है, सबकी लाइफ में तो देखो सब कैसे कैसे जीते हैं, इतनी इतनी चीज़ें करते हैं, इतने इतने गलत काम करते हैं, फिर मैं ही क्यों, मैं ही क्यों, इस तरह का यहाँ पर इस पर्सन का you know message है, ठीक है। कार्ड से देखकर बताती हूँ मैं और क्या चल रहा है। मेजर अकाना हम यूज़ करेंगे आजकल, ठीक है। मेजर अकाना पहले देखेंगे। प्लीज़ गाइड कीजिए एंजल्स, मेरे जो भी व्यूअर्स उनके पार्टनर्स की करंट एनर्जीज क्या हैं। पहले हम मेजर अकाना देख लेते हैं। Emperor, Empress, Sun, Lovers, Death and Hierophant. Please angels guide कीजिए, डेथ क्यों आया है? प्लीज एंजल्स गाइड कीजिए, हायरोफेंट क्यों आया है?
ओके गाइस, तो मेरे को यहाँ पर कुछ ऐसा मैसेज मिल रहा है कि सबसे पहले तो यहाँ पर ये नज़र आ रहा है एम्परर और एम्प्रेस की एनर्जी। देखिए यहाँ पर अगर आप दोनों के कनेक्शन में मदर फादर का बहुत स्ट्रॉन्ग इशू है, ठीक है, तो सबसे पहले तो ये इशू यहाँ पर ख़त्म हो रहा है, ठीक है। बहुत ज़्यादा अगर आपके लाइफ में पेरेंट्स का इशू था, ठीक है, कि पेरेंट्स नहीं मानते हैं या फिर <clears throat> parents ने you know parents के सबके पास एक चांस होता है, पहला चांस होता है, ठीक है। तो पहले चांस में अगर आप you know नहीं मान रहे हैं, नहीं मान रहे हैं, तो वो कहीं ना कहीं लर्निंग बनती है और सबकी लर्निंग बनती है, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे मान लीजिए पेरेंट्स एग्री नहीं कर रहे कनेक्शन के लिए या फिर कुछ भी, और अगर ये एक स्पिरिचुअल कनेक्शन है या फिर एक वैसा कनेक्शन है, तो देखिए इस, इस कनेक्शन में हमको अपनी नहीं चलानी है किसी भी चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा। हमको सिर्फ इतना करना है कि कोई भी सिचुएशन आ रही है तो पहले हमें उसमें लर्निंग लेनी है और दूसरा हमें उसमें सरेंडर करना होता है, ठीक है। हमें किसी का भी अननेसेसरी दुख, मतलब अननेसेसरी हमें किसी को पेन नहीं देना है, क्योंकि हम यहाँ पर कर्मा रिलीज कर रहे हैं, ना कि हमें कर्मा लेना है। <clears throat> तो हम किसी के मन के अगेंस्ट जाकर कोई भी काम करेंगे तो हम अपना कर्मा क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो हम यहाँ करते हैं कि हम जब ऐसी सिचुएशन में फंस जाते हैं तो हम क्या करते हैं, सरेंडर कर देते हैं, यूनिवर्स हमें खुद ही निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर जैसे मान लीजिए आपके पेरेंट्स के, आपके पर्सन के पेरेंट्स नहीं मान रहे हैं, तो आप, आपके पेरेंट्स क्या करते हैं कि उनकी तरफ झुक जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर <clears throat> you know वो लर्निंग बन रही है सबकी। तो सबसे पहले तो मैसेज ये आ रहा है कि अगर पेरेंट्स नहीं मान रहे थे तो वो चीज़ यहाँ पर क्लियर हो रही है, ठीक है। आप लोगों के कनेक्शन में अगर पेरेंट्स को ये था कि नहीं हम नहीं मान सकते हैं और ऐसा कुछ, तो ये चीज़ यहाँ पर। दूसरा यहाँ पर ये नज़र आ रहा है कि लवर्स का कार्ड है एंड टू ऑफ कप्स हेरोफेंट है। यहाँ पर देखिए ऐसा मैसेज है कि यूनिवर्स जजमेंट दे रहा है। जजमेंट देने का मतलब क्या है, यहाँ पर मेरे को ऐसा मैसेज मिल रहा है गाइस कि जो चीज़ें सही है वो यहाँ पर होंगी इस पर्सन के साथ। देखिए जजमेंट आ रहा है, ऑल्सो क्लैरिटी आ रही है। यहाँ पर आपके पर्सन की दुविधाओं का अंत हो रहा है, ठीक है। इस पर्सन को ये रियलाइज हो रहा है कि आप इस पर्सन का ट्रू लवर कौन है, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है ना, बहुत लंबे टाइम तक क्लैरिटी की कमी होती है। यहाँ पर एस ऑफ शॉर्ट्स की भी energy and seven of cups और डेथ, डेथ को क्लैरिफाई कर रहे हैं। ऐसे यहाँ पर ये तीनों कार्ड्स ये मैसेज दे रहे हैं कि जैसे इस पर्सन को ये नहीं मालूम था कि इस पर्सन के लिए कौन ट्रू पार्टनर है या फिर कौन इसको ज़्यादा चाहता है, ठीक है। मैंने आपको बताया था कि एनर्जी ऐसी है कि आपके पर्सन के सामने, मतलब हम कहते हैं ना कि जब आपकी you know awakening start होती है तो आप रियल फेसेस देखते हो और आप जो आपके you know hidden enemies हैं, जो भी चीज़ें हैं वो रिवील हो जाते हैं और आपसे कट ऑफ कर दिए जाते हैं, ठीक है। आपकी लाइफ में भी ऐसा होता है, कुछ लोग आपसे छूटने लगते हैं, कुछ धोखा दे देते हैं, ठीक है, और आपको ऐसा लगता है कि उसी टाइम पर उन्होंने आपको धोखा दे दिया।
ये यूनिवर्स आपको दिखाता है कि आप इन्हें अपना मान रहे थे, आप इनका रियल फेस देख लो थोड़ा ढंग से, ठीक है। तो ये एनर्जी यहाँ पर नहीं, तो इस पर्सन के साथ भी सेम चीज़ें हो रही हैं कि आप भी पर्सन देख पा रहे हैं कि कौन है, you know true कौन है इस पर्सन की लाइफ में, और जो भी इस पर्सन के मन में दुविधाएं चल रही थी या फिर जो भी क्लैरिटी नहीं थी, ठीक है, वो क्लैरिटी इस पर्सन को मिल रही है, ठीक है। वो क्लैरिटी आती है धीरे धीरे, ठीक है, वो क्लैरिटी एकदम से नहीं आती है। एंड यहाँ पर कार्ड आ रहा है सन का, तो यहाँ पर ऐसा भी मैसेज है कि आपके पर्सन जो है वो कहीं ना कहीं कुछ इस पर्सन के अंदर you know मतलब वो क्वालिटी है, ठीक है। इस पर्सन के अंदर देखिए डिवाइन मैस्कुलिन की एनर्जी, एम्परर की भी एनर्जी है यहाँ पे। ऐसे इस पर्सन के अंदर भी वो गुण है, ठीक है। कौन से गुण, जैसे डिवाइन फेमिनिन के अदर अंदर जो गुण होता है वो केयरिंग, लविंग, जो डिवाइन मदर का गुण होता है, तो उसी तरीके से जो डिवाइन मैस्कुलिन होते हैं उनके अंदर डिवाइन फादर का गुण होता है, ठीक है। हम उनको बहुत कम मान लेते हैं पर ऐसा नहीं है। अगर आपके अंदर डिवाइन मदर का गुण है तो उनके अंदर भी डिवाइन फादर का गुण, उनके अंदर भी आपने वो चीज़ नोटिस की होगी कि बहुत केयरिंग और लविंग नेचर होता है, लेकिन थोड़ा सा प्रैक्टिकल होते हैं, थोड़ा नहीं काफ़ी प्रैक्टिकल होते हैं, थोड़े से मैनिपुलेटिव भी होते हैं जब तक लेयर्स लगी होती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ ऐसा मैसेज निकल कर आ रहा है कि आपके पर्सन की वो चीज़ें बाहर आ रही हैं, ठीक है। नेगेटिविटी तो आपकी रिलीज होती है तो पॉजिटिविटी निकलती है आपके अंदर से, ठीक है। तो आपको पता चलता है कि आपके अंदर गुण कौन से हैं। पहले आपको ये समझ में आता है कि मेरे अवगुण कौन से हैं, फिर समझ में आता है कि मेरे अंदर गुण कौन से हैं। तो वो चीज़ यहाँ पर मुझे नजर आ रही है। ऑल्सो देखिए गाइस, यहाँ पर हेरोफेंट का मैसेज, हेरोफेंट का कार्ड है, ठीक है। यहाँ पर सीधा मैसेज है, जजमेंट है डियर, जो ठीक है, जो जिसको, जो जिसके लिए है, जो जिसके लिए बना है, जो जिसको भाता है वो उसके साथ पहुंच जाएगा। यहाँ पर सीधा मैसेज निकल कर आ रहा है कि जो जिसका है वो उसको मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर कुछ ऐसा मैसेज निकल कर आ रहा है कि मतलब कभी-कभी ऐसा होता है ना कि हमारी कोई चीज़ हमारी नहीं होती, लेकिन हम उसे अपने पास रख लेते हैं तो वो कुछ समय हमारे पास रहती है और फिर घूम फिर के उसी के पास चली जाती है जिसकी होती है। तो वो भी यहाँ पर मैसेज निकल कर आ रहा है कि <laughs> हेरोफेंट कार्ड के साथ कि जो जिसके, जो जिसका है वो उसके पास चला जाएगा, <laughs> ठीक है। तो ये थोड़ा वैसा मैसेज निकल कर आ रहा है कि आपको भी इस चीज़ में संतुष्टि रखनी होगी। जैसे कुछ लोग यहाँ पर आते हैं और वो जनरल रीडिंग्स देखते हैं और उनको लगता है कि वो भी स्पिरिचुअल कनेक्शन है, तो मैं आपको एक चीज़ बोलती हूँ कि जो आपका है वही आपको मिलेगा। अगर आप किसी दूसरे की चीज़ को लेने की कोशिश करेंगे तो वो आपके से, आपकी लाइफ से चला जाएगा। इसीलिए ना आपको भी हमेशा यूनिवर्स के प्लान को ट्रस्ट करना होता है, किसी और की चीज़ अपने पास मत रखो, बाद में प्रॉब्लम होती है। तो यूनिवर्स के प्लान को ट्रस्ट करते हुए इनर वर्क करते जाइए, आपको भी सारी क्लैरिटी मिलती चली जाएगी और ट्रू और राइट पार्टनर आपकी लाइफ में ऑटोमेटिक आ जाएंगे, जो भी होंगे, ठीक है। लेकिन कोई भी चीज़ उस तरीके से नहीं करनी है। मैं इसीलिए इसी चीज़ बोलती हूँ क्योंकि इंटेंशंस बहुत मैटर करते हैं, ठीक है, कि आपको अपना करना है तो आप सारे हथकंडे अपना रहे हो, ठीक है। जो यहाँ तक लाया वो आगे भी लेकर जाएगा, लेकिन अपने इंटेंशंस, अपनी चीज़ें हमेशा ट्रू रखनी होती हैं, ठीक है। और हमारे हाथ में बहुत अच्छा काम होता है, वो है इनर वर्क, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पर मुझे दिखाई दे रही हैं। ओके, अल्फ़ाबेट्स ले लेते हैं आज।
यहाँ पर देखिए आपको ए बी सी डी का एक्स वाई जेड दिखाई देगा, तो जैसे लग रहा है कि ए बी सी डी खत्म <laughs> एक्स वाई जेड लास्ट की जैसे आपको दिखाई दे रहा है एक्स वाई जेड, ठीक है। फिर यहाँ पर दिखाई दे रहा है वन टू थ्री, ये असेंशन का नंबर होता है एक दो तीन। जब भी आपको असेंशन का एक दो तीन दिखाई दे इसका मतलब आप असेंड हो रहे हैं, आप एक लेवल ऊपर जा रहे हैं। तो यहाँ वन टू थ्री भी है। सेवन नंबर स्पिरिचुअलिटी का होता है, ठीक है। तो यहाँ पर भी आपको सात नंबर दिखाई दे रहा है, यानी कि बहुत ही ज़्यादा स्पिरिचुअलिटी की बात कर रहा है। और फिर यहाँ पर है लेटर एस डी आर, यहाँ पर एस है, डी है और आर है, ठीक है। तो आपसे अगर कुछ बन रहा है तो बना लीजिए, मैं तो बस ये देख रही हूँ कि असेंशन नंबर आया है वन टू थ्री और यहाँ सेवन नंबर आया है स्पिरिचुअल, जो आपकी केतु को बताता है। तो आप लोग काफ़ी स्पिरिचुअल हैं इस वक्त में और बहुत सही दिशा में आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। कहीं पर भी अपने इंटेंशंस को मत बिगाड़िएगा। रीडिंग पसंद आती है तो please like this video, subscribe my channel. Thank you guys.